नमस्कार, आपके अपने इस YouTube channel your Astroguidemalik में आप सभी का स्वागत, सभी का वेलकम, अभिनंदन। दोस्तों, ग्रहों की श्रृंखला में बात करेंगे चंद्रदेव के ऊपर कि जीवन और कुंडली में ऐसी कौन सी निशानियां होती हैं कि जिससे हम ये एस्टीमेट लगा सकें कि आपका चंद्रदेव जो है वो आपको खराब फल दे रहा है। तो पूर्ण विवेचना शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश मेरी यही है कि चैनल को पहली बार देख रहे हैं, वीडियोस को पसंद भी करते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों तो उससे हमें भी कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिलती है कि हम आप लोगों के लिए वीडियोस जो हैं वो बनाते रहें। बात करते हैं चंद्र के ऊपर। चंद्रमा, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि चंद्रमा मीन्स माता, तो माता का पूर्णतः कारक जो है ये चंद्रदेव होते हैं। आपका मन चंद्र है, आपके घर का सुख चंद्र है, लिक्विड कैश चंद्र है, मन का भोग चंद्र है और माता की सेहत चंद्र है। चंद्रमा ही आपकी जिंदगी का सुकून है, आपकी एकेडमिक शिक्षा है और इल्म पे लगाया हुआ कोई ना कोई पैसा, उसका अगर आप अच्छे से इस्तेमाल कर लेते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं चंद्र की निशानी होती है। पानी चंद्र है, चावल चंद्र है, दूध चंद्रमा है। तो ये सब चीज़ें अगर मैं आपको गिनाने पे आऊँ कि दूध को वरदानी रूप में अगर आप मान के चलें तो प्योर कारक चंद्रमा का बोला गया है। चंद्रमा मन है। बहुत जल्दी इंसान कहीं ना कहीं अगर अपने मन से भटक जाए तो चंद्रमा ही इसके पीछे कारण बनते हैं। दोस्तों, बात करेंगे चंद्रमा की नेगेटिव की निशानियों की। चंद्रमा जब कभी जीवन में आपको खराब फल दे रहे हों, सबसे पहले आपको माता का सुख कम मिलता है, माता से आप दूरी बना लेते हैं या फिर माता का सुख आपको उस लेवल पे जो है वो नहीं मिल पाता। माता की सेहत खराब होना चंद्रमा का सबसे बड़ा दोष होता है। आपका, आपकी शिक्षा में मन ना लगना, आपकी कंसंट्रेशन का आपके ऊपर हावी ना हो पाना, आपका मन भटक जाना पढ़ते टाइम, तो ये भी चंद्रमा की नेगेटिविटी होती है। रात को नींद ना आना, बुरे बुरे ख्याल आपके मन में बह कर जाना चंद्रमा की नेगेटिविटी होती है। किसी भी चीज़ को, जो चीज़ अभी आपके साथ घटी ही नहीं है, उस चीज़ के बारे में सोच के अपने अंदर ही एक डर का वहम का माहौल बना लेना चंद्रमा की नेगेटिविटी है। किसी भी नशे की तरफ अगर आप जुड़ जाते हैं, नशे की तरफ आगे बढ़ जाते हैं, नशे की आदत अपने अंदर डाल लेते हैं, तो मन से आप कहीं ना कहीं कमजोर हो जाते हैं उसको छोड़ने के लिए, तो ये भी चंद्रमा की नेगेटिविटी है।
तो ये भी चंद्रमा की नेगेटिविटी होती है दोस्तों। दोस्तों चंद्रमा घर में अगर आप पुराने टाइम में अगर मैं बात करूं तो जो दूध देने वाले हमारे पशु थे, अगर वो कहीं ना कहीं मरना शुरू हो जाएं तो ये भी चंद्रमा की नेगेटिविटी होती है। आपके घर में पानी लीक करना शुरू हो जाए, बोरवेल सूखना शुरू हो जाए, तो ये भी चंद्रमा की नेगेटिविटी होती है। माता से बेवजह अगर आपके झगड़े बढ़ रहे हैं तो ये चंद्रमा की सबसे बड़ी नेगेटिविटी जो है मानी गई है दोस्तों। चंद्रमा कुंडली में अच्छे होने इतने जरूरी होते हैं दोस्तों कि आज के इस दौर में चंद्रमा मन है। अगर इंसान का मन के ऊपर काबू रहता है तो वो बड़े से बड़ी मुसीबत में से निकल सकता है। लेकिन चंद्रमा जब नेगेटिव होते हैं तो आप किसी ना किसी हर किसी की बातों में जो है आ जाते हैं और बातों में आने के बाद अपना ही नुकसान कर लेते हैं, तो ये भी चंद्रमा की ही नेगेटिविटी होती है दोस्तों। आज के चलन में ड्रिंकिंग की हैबिट्स जो हैं मोस्टली केसेस में लोगों को है, नशे के रूप में ले लें या फिर एक आदत के रूप में ले लें। चंद्रमा लिक्विड है और कहीं ना कहीं ये आदत को छोड़ने का जो एक जद्दोजहद इंसान के अंदर चलती है तो वो नुकसान जो है वो चंद्रमा है। दोस्तों चंद्रमा कुंडली में जब राहु, केतु या शनि से पीड़ित होते हैं तो इंसान ताउम्र अपने जीवन में स्ट्रगल, दुख, तकलीफें ज़्यादा देखता है और माता की सेहत भी कहीं ना कहीं खराब रहती है दोस्तों। लिक्विड कैश, पैसे की कमी का होना चंद्रमा का सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है। तो ये बेसिक निशानियां हैं कि अगर आपके जीवन में चंद्रमा के, दोस्तों ये बेसिक निशानियां हैं कि अगर आपको चंद्रमा के फल इस तरह के मिल रहे हैं तो आपको चंद्रमा को अच्छा करना बड़ा जरूरी है। दोस्तों अगर हम उपायों की बात करें तो जब कभी चंद्रमा शनि, राहु या केतु इन तीनों ग्रहों से पीड़ित हो, चंद्रमा कुंडली के छठे भाव में, अष्टम भाव में, द्वादश भाव में बैठे हो, तो आपको रात का दूध जो है वो नहीं पीना चाहिए, इस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए। दूसरी कंडीशन में चंद्रमा को मजबूत करने के लिए अगर आप थोड़े से चावल लेके शिवलिंग के ऊपर अर्पण करेंगे या मंदिर में आप डोनेट करते चले जाएंगे तो इससे आपके चंद्रमा जो है वो प्रबल होते ही चले जाएंगे। शिवलिंग के ऊपर दूध अर्पण करना, पानी अर्पण करना कहीं ना कहीं चंद्रमा को पॉजिटिविटी देता है। अपनी माता से चांदी दान स्वरूप लेना या फिर आशीर्वाद के स्वरूप में लेना चंद्रमा को बहुत बेहतर और अच्छा करता है।
और दोस्तों, चंद्रमा के लिए सबसे बेहतरीन उपाय ये होता है कि अगर आप दूसरों से आशीर्वाद लेते रहेंगे, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते रहेंगे, अपनी माता का आशीर्वाद लेते रहेंगे, तरतालीस दिन ले लें, नब्बे दिन ले लें, अगर आप पूर्णतः डेली बेसिस पे अपनी माता का ब्लेसिंग्स जो है वो लेते रहेंगे तो आपको चंद्रमा के सभी फल जो हैं वो लाजमी अच्छे मिलेंगे। आपका मन भी शांत होगा, पैसे की बरकत भी होगी और माता की हेल्थ भी अच्छी होगी। तो दोस्तों, ये नॉर्मल उपाय हैं चंद्रमा को अच्छा करने के लिए। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन की जो बेल है उसे भी ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि जब हम लाइव आपके साथ जुड़ेंगे तो आपको उसकी नोटिफिकेशन जो है वो मिल जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। शुभ रात्रि।